अभिज्यान सकुंतलम महाकभी कालिदास की विश्व विख्यात नाटक है जिसका अनुबाद प्राय सभी विदेशी भासाओं में हो चुका है इसमें राजा दुस्यंत तथा सकुंतला के प्रने, विवाह, विरह, प्रत्या ख्यान तथा पुर्ण मिलन की एक सुंदर कहानी है महाकभी कालिदास द्वारा जो कहानी नाटी का अभिज्यान सकुंतलम में वर्णित की गई है वो महाभारत में बढ़नित कहानी से कुछ भिन्य है कालिदास द्वारा कुछ बृत्तांत कथा में जोड़कर उसे रोमांचक तथा रोचक बनाया गया है तो आईए इस नाटक को जानते है सकुंतला राजा दुस्यंत की पत्नी थी जो भारत के सुप्रसित धराजा, भरत की माता और मेनका अपसरा की कन्या थी महाभारत में लिखा है कि सकुंतला का जन्व मेनका अपसरा के गर्ब में हुआ था जो इसे बन में छोड़कर चली गई वन में सकुंतो यानि पच्छियो आदी ने हिंसक पसुँ से इसकी रच्छा की इसी से इसका नाम सकुंतला पड़ा वन में से इसे कनब रिसी उठा लाए थे और अपने आस्रम में रखकर कन्या के समान पालते थे एक बार राजा दुस्यंत अपने साथ कुछ सैनिको को लेकर सिकार खेलने निकले और घुमते फिड़ते कनब रिसी के आस्रम में पहुंचे रिसी उस समय वहाँ उपस्थित नहीं थे इस से यूबती सकुंतला नहीं राजा दुस्यंत का आतित्य सत्कार किया उसी अफसर पर दोनों में प्रेम और फिर गंदर्व विबाह हो गया कुछ दिनों बाद राजा दुस्यंत वहाँ से अपने राज्जिक को चले गया कनब मुनी जब लौट कर आये तब यह जानकर बहुत प्रसन्न हुए कि सकुंतला का विबाह दुस्यंत से हो गया सकुंतला उस समय गरब बती हो चुकी थी समय पाकर उसके गरब से बहुत ही बलबान और तेजस्वी पुत्र उथ पर हुआ जिसका नाम भरत रखा गया कहते हैं भारत का नाम भरत के नाम पर ही पड़ा इस कहानी में राजा दुस्यंत बिदा लेते समय सकुंतला के साथ अनुरोध पर उसको यादगार स्वरूप अपने राच्सी अंगुठे निकाल कर उसे दे देते हैं तथा कहते हैं कि वो उसे लेने के लिए सिग्रे अपनी चतुरंगी सेना भेजेंगे दुस्यंत के जाने के बाद सकुंतला राजा के खयालों में खोई रहती हैं एक दिन दुर्बासा रिसी आसरम में आते हैं अपने खयालों में खोई सकुंतला दोरा दुर्बासा रिसी का उप्युक्त सम्मान नहीं करती हैं इस अपेक्षा से क्रोधित होकर दुर्बासा रिसी सकुंतला को सराब देते हैं कि जिसकी यादों में खोकर तुने मुझे उचित सम्मान नहीं दिया वो तुझे भूल जाएगा इस सराब से सब आसरम बासी सहम जाते हैं और दुर्बासा रिसी से छमा मांगते हैं और सकुं पहचान की वस्तु दिखाओगी तो वो तुम्हें पहचान जाएगा अपने पुत्र को उसका हक दिलाने के लिए सकुंतला अपने पुत्र और कुछ आसरम बासियों के साथ कुल्पति कनब का असिरबाद लेकर अपने पती राजा दुस्यंत से मिलने के लिए आसरम में प् अंगूटी निकलकर पानी में गड़ जाती है राजा दुस्यंत के राजधानी पहुंचकर सकुंतला अपने पुत्र के साथ राजा के महल में उनसे मिलने जाती है और उनसे कहती है कि हे राजन आपने मेरे साथ गंधर्व विबाह किया है और मेरे साथ ये बालक आपका और वे सकुन्तला को अपने बिवाह की कोई निसानी दिखाने को कहते हैं सकुन्तला जब अपना हाथ उठाकर दिखाती है तो उसमें राजा की दी हुई अंगूठी नहीं होती इससे सकुन्तला को सब के सामने अत्यधिक सरमिंदा होना पड़ता है और वो राज्य सभा को छो कोने की अंगूठी मिलती है अपने साथिओ से पूछने पर उसे पता लगा कि बहुति तो राजा की है इस बात का पता वहां मवजूद राजा के सिपाहियों को लगता है और वह उसे पकड़कर राजा दुस्यंत के पास ले जाते हैं यह राजा जब उस अंगथि को देख के पास राजा को एक बालक दिखता है जो कि एक सेर का मुख खोल कर उसके दात गिन रहा था राजा के पूछने पर वो कहता है कि वो सकुंतला का पुत्र है और राजा को आस्रम में ले जाता है जहां राजा दुस्यंत का सकुंतला से मिलन होता है राजा दुस्यंत अपनी पत जाल भुखंट को एक कत्रित कर कई बर्सों तक राज किया और इस चक्रवर्ति समराट के नाम पर इस देश का नाम भारत बर्स पड़ा अभिज्ञान सकुंतला में अनेक मार्गिक प्रसंगों का उल्लेख किया गया है एक उस्समें जब दुस्यंत और सकुंतला का प्रथम मि इनकार करना चौथा प्रसंग है उस समय का जब मचुवारे को प्राप्त दुस्यंत के नाम बाली अंगोठी उसको दिखाई जाती है और पाच्मा प्रसंग मारिची महिर्शी के आस्रम में दुस्यंत सकुंतला के मिलन का